किसी ने सही ही कहा था, अच्छे काम में हाथ बटाने कोई नहीं आएगा, पर टांग अड़ाने सब आ जाएँगे। हाल ही में पारित कृषि कानून के विरोध में अराजकतावादियों ने 8 दिसंबर को Bharat Bandh का ऐलान किया है, जिसके अंतर्गत दूध, फल और सब्ज़ी जैसी ज़रूरी सेवाओं की आपूर्ति को रोका जाएगा और देश भर में यातायात को ठप किया जाएगा। और ये तब तक होता रहेगा जब तक केंद्र सरकार लागू किए गए कृषि कानून को वापस नहीं ले लेती। लेकिन ऐसा लगता है कि यह अराजक आंदोलन शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाएगा। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह Bharat Bandh Bharat Bandh कम और एनसीआर पंजाब बंद अधिक प्रतीत होता है। इसे दिल्ली, पंजाब और कुछ हद तक राजस्थान को छोड़कर किसी भी राज्य ने अपना समर्थन नहीं दिया है। यहाँ तक कि पश्चिम बंगाल ने भी इस बंद को अपना समर्थन नहीं दिया है। लेकिन इस Bharat Bandh की अराजकता के विरोध में अगर कोई सबसे अधिक आक्रामक है तो वो है Yogi आदित्यनाथ, जिन्होंने Bharat Bandh को UP में थोपने का गंभीर दुष्परिणाम भुगतने की चेतावनी दी है। हाल ही में एक सभा को संबोधित करते हुए Yogi आदित्यनाथ अराजकतावादियों के विरुद्ध बेहद आक्रामक रुख अपनाते हुए बोले, केंद्र कृषि मंत्री ने 2010 और 11 के सभी राज्य सरकारों को कृषि उपज मंडी समितियाँ एक्ट में संशोधन के लिए पत्र लिखा था। कांग्रेस और उसे समर्थन करने वाले राजनीतिक दल आज अपने वक्तव्यों से कैसे मुकर सकते हैं? ये किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर देश में अराजकता फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। देश के कुछ राजनीतिक दल वातावरण खराब करने का प्रयास कर रहे हैं। Yogi आदित्यनाथ ने आगे कहा, Bharat Bandh के दौरान किसी को भी कोई परेशानी नहीं होने दी जाएगी। सरकार का प्रयास है कि सभी जगह पर स्थिति सामान्य रहे। Bharat Bandh को लेकर सरकार बेहद मुस्तैद है। इस Bharat Bandh के दौरान कहीं पर भी कोई अप्रिय वारदात होने या फिर कहीं पर भी जबरन दुकान बंद करवाने वालों के खिलाफ उत्तर प्रदेश सरकार सख्त एक्शन लेगी। Bharat Bandh के नाम पर कहीं पर भी अभद्रता या फिर सरकारी उपक्रम या फिर स्थल को नुकसान पहुँचाने वालों पर जरा भी रहम नहीं किया जाएगा। शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बात कहने या फिर अपना विरोध प्रकट करने का अधिकार सभी को है। अगर प्रदर्शन या विरोध के दौरान किसी को नुकसान होगा तो सरकार नुकसान पहुँचाने वालों से भरपाई भी करा लेगी। इसके अलावा भारतीय किसान महासंघ ने भी इस प्रदर्शन को अपना समर्थन देने से मना कर दिया है। वहीं चीन के विरुद्ध आर्थिक मोर्चे पर धमाकेदार प्रदर्शन करने वाले confederation of all India traders यानी CAIT ने भी इस अराजकतावाद को अपना समर्थन देने से मना कर दिया है। नवभारत टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार confederation of all India traders और ट्रांसपोर्टरों के संगठन all India transporters welfare association ने किसान संगठनों द्वारा मंगलवार को बुलाए गए Bharat Bandh से अलग रहने की घोषणा की है। कैट ने सोमवार को कहा कि नए कृषि कानूनों के खिलाफ मंगलवार को किसानों के Bharat Bandh के दौरान दिल्ली और देश के अन्य हिस्सों में बाजार खुले रहेंगे। वहीं ए ने भी घोषणा की है कि Bharat Bandh के दौरान परिवहन या ट्रांसपोर्ट क्षेत्र का परिचालन सामान्य रहेगा। अब Yogi सरकार अपनी बात के प्रति कितनी गंभीर है, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि लखनऊ में विरोध प्रदर्शन के नाम पर जनता को भड़काने का प्रयास कर रहे सपा के वरिष्ठ नेता अखिलेश यादव को हिरासत में ले लिया गया था। लेकिन Yogi आदित्यनाथ इस काम में अकेले नहीं है। जहां पूर्वोत्तर भारत के राज्य इस प्रदर्शन को तनिक भी भाव नहीं दे रहे हैं, तो बंगाल सरकार ने वोटों की खातिर ही सही पर इस अराजक प्रदर्शन में भाग लेने से मना कर दिया है। यह वही Yogi आदित्यनाथ हैं जिन्होंने नागरिकता संशोधन कानून के नाम पर आगजनी कर रहे उपद्रवियों और उन्हें बढ़ावा देने वाले राजनीतिक दलों के विरुद्ध कठोरतम कार्रवाई करने में तनिक भी हिचकिचाहट नहीं दिखाई थी। ये वही Yogi आदित्यनाथ हैं जिन्होंने हाथरस हत्याकांड को जानबूझकर सांप्रदायिक हिंसा में परिवर्तित करने में जुटे राजनीतिक दलों को धूल चाटने पर विवश कर दिया था। ऐसे में अब Bharat Bandh के विरुद्ध आक्रामक रुख अपनाकर Yogi आदित्यनाथ ने ये सुनिश्चित किया है कि विरोध के नाम पर वे अराजकतावादियों द्वारा जनता को बंधक नहीं बनने देंगे।